आज की क्लास में जो हम क्वेश्चन पेपर लेके आए हुए हैं, ये क्वेश्चन पेपर आपका BA second semester geography human geography का पूरा पूरा क्वेश्चन पेपर है। हाल ही में इसका भी एग्जाम हुआ है siddharth university में। इसमें टॉप जो है हंड्रेड आपके क्वेश्चन आपके पूछे गए थे mcq. इसी की आज जो मैं इसको सॉल्व करा रहा हूँ। सभी विद्यार्थी के कमेंट भी आ रहे थे कि सर इसकी आंसर की प्रोवाइड कर दीजिएगा, मुझे अपना जो है मिलाना है क्वेश्चन बुकलेट पेपर, इसलिए सभी विद्यार्थी अपना आंसर की देख ले। साथ में ये क्वेश्चन पेपर उन यूनिवर्सिटी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा जिसमें अभी एग्जाम नहीं हुआ, अभी आने वाले समय उन विद्यार्थियों का भी एग्जाम है, इसलिए सभी विद्यार्थी देखेंगे, सभी यूनिवर्सिटी वाले विद्यार्थी देखेंगे। चलेगा, बहुत ही तीव्र गति से इसको हम सॉल्व कराएंगे। तो हम पेपर के टाइटल की बात कर ले तो आपका human geography यानी मानव भूगोल, ठीक है। इसको जो है दो घंटे करने को आपका समय निर्धारित था। सभी यूनिवर्सिटी में ऐसे तो देखा जाए आपका समय सेम ही था, ठीक है। आपका जो पेपर जो था आपका पचहत्तर नंबर या फिर पचास नंबर का आपका क्वेश्चन पेपर पूरा था। चलेगा, बहुत ही तेज गति से इसको हम सॉल्व कराएंगे। तो इसके पहला प्रश्न की बात कर ले, देखिए आपका जो पेपर मैं सॉल्व करा रहा हूँ, हो सकता है क्वेश्चन आपके सेम ना मिले क्योंकि मेरा बुकलेट जो है एस है, ठीक है। अब आपका भी यदि बुकलेट एस नहीं है तो क्वेश्चन थोड़ा हो सकता है कि डिफरेंट हो, लेकिन जो मेरे में पहला क्वेश्चन जो दिया हुआ है ये क्वेश्चन आपको ढूंढ लेना है, कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल मिलेगा आपको अपने बुकलेट में, ठीक है। या ढूंढ लीजिएगा, आपको हो सकता है क्वेश्चन आपका सेवन नाइन नंबर पर दिया हो या फिर अन्य किसी नंबर पर दिया हुआ हो सकता है यही नंबर पर आपको ये क्वेश्चन मिलेगा अधिकतर। ये पेपर मैंने, मेरे पास दो तीन आए हैं पेपर, तो अधिकतर मैंने देखा तो एनालाइज किया तो ये पेपर इसका पहला क्वेश्चन जो सेवन नाइन नंबर पर मेरे को मिला था, नवासी नंबर पर, उन्यासी पर, ठीक है। तो देख लीजिएगा, कहीं पर आपको ये क्वेश्चन जैसे आपको मिल जाएगा अपने बुकलेट में, उसी के नीचे आपको सारे क्वेश्चन आपको क्रम वाइज आपको मिल जाएंगे। आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से अपना आपको बुकलेट मिलाना है, आंसर की मिलानी है। चलेगा, बहुत ही तीव्र गति से सॉल्व कराएंगे। उससे पहले जो भी विद्यार्थी चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि मैं इस चैनल पर बी एस सी की आठ सेमेस्टर की एग्जाम की तैयारी कराता हूँ, जिसकी मदद से अपने एग्जाम में आप अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हैं। चलेगा, यदि हम प्रश्न की बात कर ले, पहला क्वेश्चन दिया कि भूगोल की जो है कौन सी शाखा जो है मानव भूगोल से संबंधित नहीं है। तो जो जनसंख्या भूगोल, आर्थिक भूगोल, सामाजिक भूगोल ये सभी संबंधित है, लेकिन जो है भौतिक भूगोल इससे नहीं संबंधित है, इसलिए सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, सांस्कृतिक जो है भूदृश्य शब्द जो है किस विकास किसके द्वारा जो किया गया था, तो किसने किया था, तो सी ओ जो है सावर ने किया था। इसका जो है बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, कौन सा जो है मानव भूगोल का जो उपागम नहीं है, तो कौन सा नहीं भैया, तो मानव कल्याण दृष्टिकोण नहीं है और सभी हैं, इसलिए डी ऑप्शन सही होगा, हो जाएगा इसमें का, ठीक है। अगला ऑप्शन चार नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा जो है मानव भूगोल के जो है विषय क्षेत्र नहीं है, तो मानव भूगोल के हम विषय क्षेत्र की बात कर ले चार नंबर क्वेश्चन की, तो जो है मान जो है मनुष्य पर्यावरण संबंध ये भी है, मानव बस्ती ये भी है, आदिम अर्थव्यवस्था ये भी है, लेकिन भू आकृतियों का निर्माण ये जो है मानव भूगोल विषय क्षेत्र से संबंधित नहीं है, इसलिए सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का चार नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आपका पांच नंबर दिया हो कि इन्वायरमेंट रेस एंड आपका माइग्रेशन, इस ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है, तो पांच नंबर की बात करें तो ग्रिफिन टेलर इसके के लिए पुस्तक है, पहला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन नक्श यानी नस्ल, नस्ल जो है इसकी अवधारणा कैसी है भैया, तो इसकी हम बात कर लें चलेगा। छः नंबर क्वेश्चन की हम बात करें तो ये जो है फिजिकल है, ठीक है, भौतिक है, इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि फार्म स्टैंड यानी होम स्टैंड निम्नलिखित में से जो है किस देश की जो है विशेषता है, तो ये जो है यूएसए की है, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा, अमेरिका की है। अगला क्वेश्चन आपका थारुओं के विवाह की रस्म को जो है क्या कहा जाता था, तो ये जो है अपना पराया कहा जाता था, और एक और भी रस्म होती है जिसे जो है चाला कहते हैं, ठीक है, इसका आप लगाइएगा, बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि संथाल जनजाति का जो है निवास क्षेत्र क्या है, तो इसकी हम बात करें नौ नंबर क्वेश्चन की, तो ये जो है उड़ीसा है, ठीक है, इसका लगाइएगा, इसका जो है बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दस नंबर दिया कि आदिम निर्वाह कृषि को जो है किस नाम से जाना जाता था, तो इसे जो है स्थानांतरित कृषि के नाम से जाना जाता था। इसको लगाइएगा, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा, दस नंबर क्वेश्चन का पहला ऑप्शन एकदम सही है। अगला क्वेश्चन आपका निम्नलिखित में से जो है कौन सा जो है भूगोलवेत्ता मानव जात के अध्ययन से संबंधित नहीं था, अभी नहीं है, तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन की तो बात करें तो भैया हाइडन नहीं और सभी इससे संबंधित है, इसका इसमें का जो बी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया कि निम्नलिखित में से जो है कौन सा सही नहीं है, तो नियतवादी जो है जर्मनी की है भैया, संभववाद फ्रांस का, और जो है यानी प्रारंभवाद जो है ये फ्रांस का है, लेकिन नवनिश्चयवाद जो है ये अमेरिका का नहीं, इसलिए इसमें का जो है सी ऑप्शन गलत हो जाएगा, ठीक है। बारह नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन एकदम राइट है। अगला क्वेश्चन आपका दिया तेरह नंबर के निम्नलिखित में से कौन सी जो है जनजात दिवाली को जो है शोक का त्यौहार मनाती है, तो कौन सी जनजात मनाती है भैया, तो थारू जनजात मनाती है, बी ऑप्शन एकदम सही। अगला क्वेश्चन चौदह नंबर की एक ही जो है वातावरण अलग अलग जीवन शैली और संस्कृति वाले लोगों के लिए जो है अलग अलग अर्थ रखता है, या जो कथन है किस विद्वान या फिर किस अवधारणा से संबंधित है, तो ये जो सिद्धांत है ये किस अवधारणा को कह सकते हो इंडिकेट करता है। तो चौदह नंबर की बात करें तो ये संभववाद का है, ठीक है, इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका इष्टतम जनसंख्या सिद्धांत किसके द्वारा जो है प्रतिपादन किया गया था, तो किसके द्वारा किया गया था भैया, तो ये जो है एडविन कैनन के द्वारा, इसका बी ऑप्शन सही रहेगा, चौदह यानी पंद्रह नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आपका सोलह नंबर है कि ध्रुवीय क्षेत्र विरल आबादी वाले जो है, क्योंकि यानी ध्रुवीय विरल क्षेत्र आबादी वाले हैं क्योंकि कम तापमान के कारण जो है वृद्धि का जो है मौसम छोटा होता है। इसका जो है मेरे हिसाब से सोलह नंबर का पहला ही लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका सत्रह नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा जो है संस्कृत के जो है प्रकारों से संबंधित है, तो संस्कृत के प्रकारों से संबंधित कौन सा है, तो सत्रह नंबर की हम बात कर ले तो इसमें जो है भौतिक, गैर भौतिक और संस्कृत तीनों, इसलिए सी ऑप्शन सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन अठारह नंबर की संस्कृत की स्थानिक विविधता का अध्ययन जो है किया जाता है, किसमें किया जाता है? तो अट्ठारह नंबर की हम बात करें तो जो है साहित्यिक भूगोल में किया जाता है। इसका लगाइएगा कल्चर आपका geography सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भूगोल वेत्ता के दृष्टि से पर्यावरण का अर्थ क्या है? तो पर्यावरण का अर्थ क्या है भैया भूगोल वेत्ता के अनुसार? तो जो है परिवेश की जो है समग्रता है, इसका जो है बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन सही कथन आपको चुनना है कि मनुष्य और पर्यावरण एक दूसरे को जो है प्रभावित करते हैं, अभी मनुष्य पर्यावरण को प्रभावित करता है, ठीक है। तो वैसे तो देखा जाए तो पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा, पहला ही लगाइएगा। अगला ऑप्शन आपका जो है कि जनसंख्या का उच्च जो है घनत्व पाए जाने की संभावना है, तो कहाँ है? तो इक्कीस नंबर की हम बात कर ले तो ये जो है, तो ये जो रहेगा भूमध्य रेखाओं में, पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला ऑप्शन आपका दिया कि मंगोलाइट कहलाते हैं, तो क्या कहलाते हैं? पीले लोग कहलाते हैं, पहला ऑप्शन सही रहेगा इसमें का, ठीक है। अगला ऑप्शन भी आपका दिया हो तेईस नंबर की किस क्षेत्र में जो है क्षेत्र के संसाधनों को अपने लाभ के लिए जो है पूरा उपयोग करने के लिए लोग जो है पर्याप्त लोग हों तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं ईस्टम। मेरे हिसाब से जो ईस्टम जनसंख्या कहेंगे उसको, पहला ऑप्शन एकदम बेटर है। अगला ऑप्शन सांस्कृतिक क्षेत्र की विशेषता क्या है? तो इसकी हम बात कर ले, सांस्कृतिक क्षेत्र की विशेषता की बात आई यहाँ से, तो इसकी विशेषता जो है मुख्य यानी मुख्यतः एक समान संस्कृति, इसका जो है सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका पच्चीस नंबर दिया हुआ कि मानव भूगोल के संस्थापक कौन है? तो इसके जो संस्थापक हैं human geography के वो हैं बिडाल डी ब्लास हैं, ठीक है, इसका डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ छब्बीस नंबर की पारंपरिक बस्तियों को जो है किस नाम से जो है जाना जाता है? तो किस नाम से जाना जाता है? तो कंपुंग के नाम से जाना जाता है। इसका लगाइएगा पहला ऑप्शन सही सही रहेगा छब्बीस नंबर का। अगला क्वेश्चन आपका दिया कि निम्नलिखित में से कौन जो है भारतीय जनजाति नहीं है? तो कौन सी जो है भारतीय जनजाति नहीं? तो एस्कीमो जो है भारतीय जनजाति नहीं है, पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है यानी जो है मनुष्य एक बड़े शहर के जो है यातायात नियंत्रक के समान है जो गति बदलता है प्रगति की दिशा नहीं, या जो कथन या भी संबंधित है किससे संबंधित है? रुको और जाओ निश्चयवाद से, नियतिवादी से, इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। नियतवाद के जो है संस्थापक कौन थे? तो उनतीस नंबर की हम बात करें तो इसके संस्थापक थे फ्रेडरिक रटजल थे, पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला ऑप्शन आपका तीस नंबर के निम्नलिखित में से कौन जो है संस्कृत से संबंधित नहीं है? तो संस्कृत से जो है धर्म, भाषा और प्रजाति सभी देखा जाए तो, लेकिन जो है प्रजाति जो होती है आपकी ये जो है संस्कृत से संबंधित नहीं, इसलिए पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला ऑप्शन आपका कांगो बेसिन के जो है पिग्मी अपने जो घर बनाते थे, किसके बनाते थे? तो यानी जो है पेड़ों के पर बनाते थे, इसका जो है सी ऑप्शन सही रहेगा। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है मानव भूगोल के अध्ययन क्षेत्र है? तो जो है कौन सा है? तो हम बत्तीस नंबर के क्वेश्चन की हम बात कर ले तो मानव जातियाँ यानी समाजों का स्थानीय वितरण, मानव पर्यावरण संबंधित सभी, इसलिए डी ऑप्शन सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन तैंतीस नंबर की पर्यावरण संबंध मानव क्रिया को जो है नियंत्रित करता है, तो क्या करता है भैया? तो तैंतीस नंबर की बात कर ले तो ये जो है मानव पारिस्थितिकी कहलाता है, इसका डी ऑप्शन सही रहेगा, ह्यूमन इकोलॉजी। अगला क्वेश्चन चौंतीस नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा जो है सही नहीं है? तो इसमें का कौन सा सही नहीं है? तो मानव भूगोल के जो है सिद्धांत जो है हार्टगेंटन है सिद्धांत के, ठीक है। और इसका जो अगला क्वेश्चन सैंपल जो है मानव भूगोल पर्यावरण के प्रभाव इससे संबंधित है, लेकिन अग्निकुंडे जो दिया हुआ है बिडाल डी बिलास की एक कृत नहीं है, इनकी ये पुस्तक नहीं है, क्योंकि अग्निकुंडे जो हैं ये जो पुस्तक ये सभी आपकी पुस्तकें दी हुई हैं, इन सभी पुस्तकों के लेखक इधर दिए हुए हैं। हाँ, आपका हंटिंगटन के जो यानी लेखक हैं ये मानव भूगोल के सिद्धांत के हैं, human geography पुस्तक के लेखक हैं, और भौगोलिक पर्यावरण प्रभाव जो इसके लेखक जो सैंपल है कुमारी सैंपल जी। और अग्निकुंडे जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है भैया? अग्निकुंडे यदि हम पुस्तक की बात करें तो इसके लेखक जो है कार्ल रिटर हैं, ना कि बिडाल डी ब्लास हैं, ठीक है। और इसलिए इसमें का सी ऑप्शन सही रहेगा क्योंकि ये क्वेश्चन गलत है, इसका सही मिलान नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पैंतीस नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा जो है भौतिक संस्कृति का हिस्सा है? तो मकान गांव दोनों हैं, इसलिए आप सी लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन छत्तीस नंबर की वह माध्यम जिसके वह माध्यम जिसके माध्यम से विचारों का जो है संचार होता है, सांस्कृतिक एकरूपता के विकास में सहायता करती है, वो भाषा कहलाती है, पहला ऑप्शन सही। अगला क्वेश्चन सैंतीस नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा जो है भारत के एक प्रमुख धर्म है? तो भारत में जो है हिंदू धर्म प्रमुख धर्म है, पहला ऑप्शन एकदम सही है। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि दक्षिण पूर्वी एशिया का जो है प्रमुख धर्म क्या है? तो बौद्ध धर्म है, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा अड़तीस नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन पे आपका दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से किस जनजाति का जो है निवास स्थान टुंड्रा क्षेत्र में है? तो किस जनजाति का भैया? तो इसकी हम बात करें उनतालीस नंबर क्वेश्चन का, तो एस्कीमो की पहला ऑप्शन सही इसमें का। अगला क्वेश्चन चालीस नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा जो है जनसंख्या परिवर्तन का घटक है? तो जन्म दर, मृत्यु, प्रवासन, ये सभी, इसलिए डी ऑप्शन सही रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन इकतालीस नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा जो है प्रवासन का एक जो है प्रेरक कारण है? तो कौन सा है? तो बेहतर नौकरी के अवसर की जो है उपलब्धता, धार्मिक स्वतंत्रता, राजनीतिक स्वतंत्रता सभी है। आप इकतालीस नंबर क्वेश्चन का डी लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन बयालीस नंबर के निम्नलिखित में से जो है किसका प्रवास जो है प्रवास पर सकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ता है? तो किसका नहीं पड़ता है भैया? तो बयालीस नंबर की हम बात कर ले तो ये जो है बेहतर आर्थिक विकास पर, इसका लगाइएगा, ठीक है, बेहतर आर्थिक विकास या फिर लॉस द पीपल यानी ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों का नुकसान, इसका जो है किसका जो है प्रवास पर जो है सकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ता है, इसका आप बी ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। अगला ऑप्शन आपका दिया तैंतालीस नंबर की सघन बस्तियां जो है पाई जाती हैं। तो सघन बस्तियों की बात करें तो सघन बस्तियां का मतलब होता है घनी बस्तियां, ठीक है। तो घनी बस्तियां जाहिर सी बात है ये जो पाई जाती है ये कहाँ पाई जाती है? तो यदि हम तैंतालीस नंबर की बात करें तो मैदानी क्षेत्र जो होते हैं जहाँ तक लोग ज़्यादा रहते हैं, जैसे कि शहरीकरण, तो वहाँ जाहिर सी बात है यानी सघन बस्तियाँ रहेंगी, ठीक है।
तो गंगा के मैदान में पठारों पर तो हो नहीं सकता, ठीक है, ना कि मरुस्थल पर भी नहीं हो सकता, गंगा के मैदानों के किनारे हो सकता है, ठीक है, मैदानों की बात आई है, ठीक है, मैदानी क्षेत्रों में। तो पहला ऑप्शन यूनिवर्सिटी कह सकती है, मान सकती है, मेरे हिसाब से पहला ही ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया गया किस यानी जब किसी राष्ट्र की जनसंख्या जो है उसके संसाधनों के विकास से जो है कम होती है तो क्या कहलाती है स्थिति आपकी, यानी देखिए क्वेश्चन आपका चौवालीस नंबर है कि किसी राष्ट्र की जनसंख्या जो है उसके संसाधनों के विकास में कमी होती है तो ये कहलाती है अधिक जनसंख्या कहलाती है। इसका मेरे हिसाब से चौवालीस नंबर का जो है ओवर पॉपुलेशन रहेगा, चौवालीस नंबर क्वेश्चन का अधिक जनसंख्या, ठीक है। यानी किसी जब किसी राष्ट्र की जनसंख्या जो है उसके संसाधनों के विकास में जो है संसाधनों के विकास से कम होती है, संसाधनों के विकास से कम होती है तो मेरे हिसाब से जो है अंडर पॉपुलेशन होगी या फिर सिस्टम। चलिए ये क्वेश्चन मैं छोड़े ही दे रहा हूँ, थोड़ा सा इसमें का डाउट लग रहा है, ठीक है, कि विरल जनसंख्या होगा, इष्टम जनसंख्या हो सकता है, ठीक है, अधिक तो होगा नहीं, तो इसको देख लीजिएगा, हम इसको कमेंट के माध्यम से बताएंगे, तो किसी को पता हो तो कमेंट कर दीजिएगा, थोड़ा सा इसमें मेरे को डाउट लग रहा। अगला क्वेश्चन पैंतालीस नंबर की, वह महाद्वीप जिसकी जो है जनसंख्या वृद्धि दर जो है सर्वाधिक है, तो एशिया महाद्वीप के सबसे जनसंख्या वृद्धि दर ज़्यादा है। क्वेश्चन मेरे द्वारा कराया भी क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन छियालीस नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा जो है आदिम व्यवसाय से संबंधित है, तो हंटिंग है। वैसे तो हंटिंग एंड जो है गैथरिंग ये दोनों थे, लेकिन जो है आप हंटिंग लगाइएगा एकदम सही रहेगा, नहीं तो मछली पकड़ना ये भैया कोई भी जो है आदिम व्यवसाय नहीं था। पहला ऑप्शन एकदम सही है। अगला ऑप्शन आपका शिकार करना किस आदिम जनजाति का जो है व्यवसाय था, तो किसका था भैया, सैंतालीस नंबर की हम बात कर ले तो ये जो था ये था ये सेमांग का था, ठीक है, इसका डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका डोगर बैंक और जो है ब्रेड बैंक किसके लिए जो है प्रसिद्ध है, तो ये जो है किसके लिए भैया, तो मछली पकड़ने के लिए है। इसका पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा अड़तालीस नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन अध्ययन की यानी अध्ययन के निम्नलिखित में से कौन सी जो है शाखा मनुष्य और पर्यावरण के बीच जो है संबंधों से संबंधित है, तो ये जो है human geography है, बी ऑप्शन एकदम सही है। अगला क्वेश्चन आपका मानव भूगोल की जो है निम्नलिखित में से कौन सी जो है विचारधारा फ्रांसीसी स्कूल से संबंधित है, तो कौन सी संबंधित है, तो पचास नंबर की बात कर ले हम तो कौन सा इसमें का राइट रहेगा, तो संभववाद रहेगा, सी ऑप्शन सही। अगला क्वेश्चन इक्यावन नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा जो है कारक विश्व जनसंख्या के वितरण को जो है प्रभावित करता है, तो कृषि योग्य भूमि और पानी की उपलब्धता, स्थान की अभिगम्यता, ये सभी है, ए व बी दोनों राइट है, इसलिए सी ऑप्शन सही है।
अगला क्वेश्चन बावन नंबर है कि किसी जो है व्यक्ति या फिर लोगों के समूह के एक महत्वपूर्ण दूरी पर जो है निवास या फिर स्थायी अर्ध निवास स्थायी परिवर्तन जो होता है यह क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है आपका प्रवासन कहलाता है। पहला ऑप्शन एकदम सही इसमें का। अगला ऑप्शन विश्व जनसंख्या के बारे में सबसे आश्चर्यजनक तत्व यह है तो कौन सा है? तो इसकी हम बात करें तो आसमान वितरण है, ठीक है। तो इसमें का जो कौन सा विकल्प सही रहेगा? आसमान वितरण, सी ऑप्शन एकदम सही है। अगला ऑप्शन चौवन नंबर की प्रतिशत में व्यक्ति जनसंख्या परिवर्तन जो है कहलाता है, तो क्या कहलाता है? जनसंख्या की वृद्धि दर कहलाता है। इसका जो है सी बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, सॉरी बी ऑप्शन एकदम राइट है। अगला क्वेश्चन किसने कहा कि मानव भूगोल समाज यानी मानव भूगोल मानव समाज और पृथ्वी की सतह के बीच संबंधों का जो है यानी संश्लिष्ट अध्ययन है, ठीक है, एक कह सकते हो स्टडी है। तो किसका कथन है भैया? तो ये कथन जो है कुमारी सैंपल का है, इसका बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन विश्व का सर्वाधिक जो है नगरीकृत देश कौन है? तो सिंगापुर है, डी ऑप्शन सही है इसमें का। अगला क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन सी जो है ग्रामीण बस्ती की विशेषता नहीं है? तो कौन नहीं भैया? तो सत्तावन नंबर की तो हम बात कर ले तो इसमें जो है गैर कृषि गतिविधियों के लोग यानी लगे लोग, डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन अट्ठावन नंबर की ग्रामीण बस्तियों के जो है रेखीय पैटर्न जो है पाए जाते हैं, कैसे पाए जाते हैं? तो रेलवे, नदी, सड़क के किनारे, इसका पहला ऑप्शन एकदम सही है। भाषा का संबंध किससे? तो समाजीकरण, विचारों, संस्कृत तत्व सभी से, इसलिए डी ऑप्शन सही रहेगा। विश्व में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा भैया अंग्रेजी हो गई है, ठीक है। इससे पहले आपकी मंडारिन थी, दूसरी भाषा आपकी मंडारिन हो गई और जो है इंग्लिश विश्व की सबसे कह सकते हो बोली जाने वाली भाषा हो गई है, ठीक है, बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन आपका दिया कि निम्नलिखित में से कौन सा धर्म जो है उत्तम यानी अष्टांगिक मार्ग में जो है विश्वास करता है? तो कौन करता है? तो बौद्ध धर्म करता है, पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन कि वह बस्ती जिसमें जो अधिकांश लोग जो है द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ यानी चतुर्था गतिविधियों में जो संलग्न होते हैं तो क्या कहलाता है? तो कहलाता है शहरीकरण बस्ती, इसका बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन मलेशिया की जनजाति को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? सेमांग कहा जाता है, इसका बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन वर्तमान समय में जो है मानवीय गतिविधियों का जो है पर्यावरण पर जो है प्रभाव किस रूप से प्रकट है, प्रकट हो रहा है? तो जलवायु परिवर्तन, ग्रीन हाउस गैस वृद्धि सभी में, इसलिए वह भी दोनों राइट हैं। फालू, फालू का कपड़ा जो है कौन पहनता था, फिर कौन पहनते हैं? तो पैंसठ नंबर की बात करें तो भैया भील जनजाति पहनती थी, इसका सी ऑप्शन सही। स्कीमों का अर्थ है, तो स्कीमों का अर्थ है कच्चा मांस खाने वाले, पहला ऑप्शन सही है। चलेगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ, अगला यानी असली लोग भी हो सकते हैं, चलेगा, पहला ऑप्शन ही लगाइएगा। इसमें का मेरे हिसाब से सी होना चाहिए।
अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ सड़सठ नंबर की यानी सर्दियों के मौसम में जो है सील का शिकार, सील का शिकार किस जनजाति की प्रमुख जो है आर्थिक गतिविधि थी? तो किस जनजाति की थी भैया? तो एस्कीमो की थी, इसका सी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन, खिरगीज के तंबू को जो है स्थानीय रूप में जो है जाना जाता है, तो यूट के रूप में, इसका डी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन उनहत्तर नंबर की निम्नलिखित में से कौन सा जो है बस्ती पैटर्न जो है भारत की भील जनजाति से संबंधित है? तो कौन सी है? तो उनहत्तर नंबर की बात करें तो भैया बिखरा हुआ इसका जो है पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि सत्तर नंबर की निम्नलिखित में से कौन सा जो है मध्य भारत की जो है सबसे बड़ी द्रविड़ भाषा जो है जनजातियों में से एक है, तो कौन सी है? तो सत्तर नंबर की हम बात करें तो ये जो है गौड़ है, इसका पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन इकहत्तर नंबर की पारंपर यानी पारंपरिक प्रकार की कृषि और इस स्लैश एंड बर्न यानी झूम खेती जो है सबसे अधिक जो प्रचलित थी कहाँ थी? तो इकहत्तर नंबर की हम बात करें तो ये जो है घने जंगलों वाली पहाड़ियों की जो है ढलानों पर, सी ऑप्शन सही इसमें का। अगला क्वेश्चन बहत्तर नंबर के किस जनजाति में जो है मवेशी उसकी जो है सांस्कृतिक विरासत के प्रतीक और गौरव के जो है स्रोतों के रूप में जो है काम करते थे? तो ये जो है मसाई जनजाति में, इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन तिहत्तर नंबर के निम्नलिखित में से कौन सी जो है जनजाति रंगीन परिधान पसंद करती थी जिसमें पुरुष अक्सर जो है लाल शुष्क यानी कपड़े का आवरण पहनते थे? तो ये जो थे किसमें भैया थे? तो जो है मसाई जनजाति में थे, इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन चौहत्तर नंबर आपका दिया हुआ है कि जो है थारू लोग अधिकतर रहते हैं, तो ये जो है भारत या फिर नेपाल में रहते हैं, पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका पचहत्तर नंबर की भोटिया में जो है सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन है? कौन है भैया? तो जो है गबला है, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का गबला। अगला क्वेश्चन आपका दिया कि भोटिया या भोटिया शब्द यहाँ के लोगों का जो है पारंपरिक नाम है, तो किस किसका भैया? तो तिब्बती मूल का, इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन सतहत्तर नंबर की उत्तराखंड की भोटिया जनजाति किस मानव जात से संबंधित है? तो किससे संबंधित है? मंगोलाइट से संबंधित है, इसका लगाइएगा डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन गद्दी जनजाति का मुख्य जो है व्यवसाय क्या था? तो इसकी हम बात कर ले तो इसमें का कौन सा विकल्प सही रहेगा? अठहत्तर नंबर क्वेश्चन का इस, इसका जो है पशुपालन एकदम सही रहेगा, पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका किस देश में जो है झूम खेती को जो है रोका के नाम से जो है भी जाना जाता, तो झूम खेती जो है ये किस देश में इसको जो है रोमा यानी रोका, रोका दिया हुआ है, रोका के नाम से जो है जाना जाता है, तो किसमें जाना जाता है? तो वेनेजुएला में जाना जाता है, इसका पहला ऑप्शन सही रहेगा। आदिम निर्वाह कृषि की विशेषता क्या है भैया? तो सभी इसकी विशेषता ही है, इसलिए डी ऑप्शन सही रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है इकहत्तर नंबर यानी इक्यासी नंबर की, यदि जो है क्षेत्र एक का क्षेत्रफल सौ वर्ग किलोमीटर और जनसंख्या जो है जो है बारह हजार यहाँ से दिया हुआ यदि व्यक्ति, तो उसकी जो है जनसंख्या का घनत्व जो है, ये वैसे तो आंकिक का क्वेश्चन है, इसका घनत्व निकालने के लिए कैलकुलेट करके देख लीजिएगा कितना इसमें आता है, ठीक है।
देख लीजिए इसमें का कौन सा विकल्प सही रहेगा। चलेगा, अगले प्रश्न में बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है बयासी नंबर की प्राथमिक गतिविधियों में जो है क्या शामिल नहीं है, तो क्या नहीं शामिल है? तो इसमें जो है वैसे प्राथमिक गतिविधि जो है खनन, मछली पकड़ना, कृषि सभी हैं, लेकिन बैंकिंग जो इससे संबंधित नहीं, इसलिए डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन तिरासी नंबर है कि शहरों में के में जो है प्रवास पारंपरिक रूप से जो है उम्र और लिंग चयनात्मक और जो है इसमें संदर्भ में सबसे अधिक जो है प्रवासन कौन करता है, तो पुरुष करते हैं, पहला ऑप्शन सही रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन सबसे पुरानी ज्ञात मानव आर्थिक जो गतिविधि कौन सी है, तो इकट्ठा करना और शिकार करना, पहला ऑप्शन एकदम सही है। चलवासी यानी पशुपालन में संबंधित है, ये क्या संबंधित है इसमें? तो पचासी नंबर की हम बात करें इसमें जो है जानवरों को यानी पालतू बनाना, सी ऑप्शन एकदम सही है। अगला क्वेश्चन छियासी नंबर के ग्रीष्म यानी ग्रीष्म काल के यानी दौरान मैदानी क्षेत्रों से जो है पहाड़ों के जो है चारागाहों की ओर जो है फिर सर्दियों के जो है दौरान पर्वतीय चारागाहों के मैदानी क्षेत्रों की ओर जो है प्रवासन की प्रक्रिया जो होती है यह क्या कहलाती है? ये जो है ट्रांस ह्यूमंस कहलाती है। इसका जो है बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला ऑप्शन निम्नलिखित में से कौन सा जो है कथन गलत है, ठीक है, तो इसकी हम बात कर लें सत्तासी नंबर क्वेश्चन की, तो इसका जो है बस्तियों को जो है ग्रामीण और शहरों के जो है संदर्भ में विभाजित नहीं किया जा सकता है, तो ये गलत है और सभी सही है। अगला क्वेश्चन अट्ठासी नंबर दिया कि अभिकथन, यहाँ से कथन आपके दो दिए हुए हैं कि जनसंख्या जो संरचना को रोकने के लिए जो है प्रवासन एक जो आवश्यक तत्व है, और कारण यह है कि प्रवासन जनसंख्या और संसाधनों के बीच जो है बेहतर संतुलन प्राप्त करने का एक जो है सहज प्रयास है। तो ए व बी दोनों सत्य हैं और आर एक की सही व्याख्या करता है, बिल्कुल इसका लगाइएगा पहला ऑप्शन एकदम राइट है। अगला क्वेश्चन आपका दिया नवासी नंबर की निम्नलिखित में से किस जनजाति को जो है आपका ट्रांस ह्यूमस प्रक्रिया देती है, तो इसकी हम बात कर लें नवासी नंबर क्वेश्चन की, तो इसमें जो है गद्दी और भोटिया दोनों में इसका लगाइएगा सी ऑप्शन बोथ। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है नब्बे नंबर के निम्नलिखित में से कौन सी जो है जनजाति अलास्का के उत्तरी क्षेत्रों में जो है रेंडियर पालन में लगी थी, तो कौन सी लगी थी भैया? एस्किमो लगी थी, इसका पहला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि पीसी कल्चर यानी पीसी कल्चर जो है ये संबंधित है, किससे संबंधित है भैया? मछली पकड़ने से संबंधित है, पकड़ने की प्रक्रिया से। अगला क्वेश्चन मछली पकड़ने नहीं मछली पालने की प्रक्रिया से, पहला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन निम्नलिखित में से किस जो है विद्वान ने जो है लुटेरी अर्थव्यवस्था पर जो है अपने विचार दिए थे, तो किसने दिए थे? तो जो है बिडाल डी ब्लास ने दिए थे, पहला ऑप्शन सही रहेगा इसमें का। निम्नलिखित में से किस जो है महाद्वीप में जो जनसंख्या का घनत्व सबसे ज्यादा, तो एशिया में, पहला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन पिछले जो है हंड्रेड यानी पाँच हजार यानी पाँच सौ वर्षों के जो है दौरान मानव जनसंख्या में जो है कितने गुना जो है अधिक वृद्धि हुई, तो दस गुना हुई, पहला ऑप्शन सही इसमें का। अगला क्वेश्चन यह कथन है कि यह कथन जो किसका है कि एक जो है नस्ल एक वैध जैविक अवधारणा है और एक वैध सामाजिक जो है सांस्कृतिक अवधारणा नहीं है, या किसके द्वारा भैया जो है ये परिभाषा दी गई या फिर कथन कहा गया है?
तो ये जो है क्रोबर के द्वारा कहा गया है। किसके द्वारा? ए एल क्रोबर के द्वारा। इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, किस पारिभाषिक क्षेत्र की जो है वहन क्षमता सबसे कम होती है? तो किसकी होती है? तो ये शिकारी जो है शिकारी आपका संग्रह करता है, तो पहला ऑप्शन सही रहेगा। ग्रिफिन टेलर ने जो है कितने प्रकार की जातियों की पहचान की है? तो टोटल जो है तीन प्रकार की की है, इसका पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, किस सांस्कृतिक समूह और उसके द्वारा जो है प्राप्त व्याप्त यानी जो है प्राकृतिक वातावरण के बीच संबंध को कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है सांस्कृतिक पारिस्थितिकी कहा जाता है। इसका डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला निन्यानवे में दिया हुआ कि निम्नलिखित कथनों में से जो है पर आप विचार कीजिए कि और उससे आपको गलत उत्तर दीजिए। तो कौन सा इसमें का जो है गलत उत्तर है, गलत आपको चुनना है। तो निन्यानवे की तो हम बात कर लें, इसमें का जो है भाषा जो है भौतिक भूगोल का एक भाग ये गलत है, ठीक है। अगला ऑप्शन लास्ट में हंड्रेड नंबर के विश्व सामाजिक भूगोल के जो है प्रमुख घटक हैं, तो भैया भाषा, धर्म, जनजाति ये सभी, इसलिए डी ऑप्शन सही रहेगा। पूरा मैंने पेपर सोल्व करा दिया है, ठीक है। सभी आंसर की मिला ले, साथ में सभी यूनिवर्सिटी भी देखेंगे जिसमें अभी एग्जाम नहीं हुआ है। सभी यूनिवर्सिटी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। यदि आपको भी कोई भी पेपर सोल्व करवाना है तो मुझे अपना पेपर Telegram या फिर व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं। मेरा नंबर नोट कर लीजिएगा eight one seven three eight four zero zero nine zero पर मुझे अपना पेपर जो है भेज सकते हैं Telegram फिर व्हाट्सएप पर। मिलता हूँ वीडियो के लिए, तब तक सभी को thank you watching this video.